आएए देखते हैं इन्वेस्टर को किसमें ज्यादा कमाने को मिला ये शेर में या निफटी-फिफटी इंडेक्स में 1-1 2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था 6 साल बाद शेर प्राइस थी और इंडेक्स था लोगडाउन में जब लोईस पॉइंट पे मार्केट थी तब 23 मार्थ 2020 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था और करन्ट प्राइस है और इंडेक्स है अगर हमें निफ्टी के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे स्टोक में चार बाते होनी चाहिए एक लंबी एउदी में शेर प्राइस बढ़ती रहनी चाहिए दो जब मार्केट में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा स्टोक ज्यादा नहीं गिरना चाहिए निफ्टी के मुकाबले 3. जैसे ही मार्केट रिकवर होती है हमारा स्टोक तेजी से रिकवर भी करना चाहिए निफ्टी के मुकाबले 4. हमारा शेर अपने सेक्टर का टॉप शेर होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारा शेर निफ्टी से बेटर है या नहीं यानि कि पहले 3 पॉइंट्स इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको सेक्टर का टॉप शेर चुनना है तो उस वीडियो की लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है 1.1.2014 को 1 लाग रुपे इस शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1.01.2020 को इस शेर में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपे हो गए मार्च में इस इन्वेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करण शेर इन्वेस्टमेंट की वेल्यू है 1.1.2014 के दिन 1 लाग रुपे निफ्टी 50 शेर में इन्वेस्ट किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन Nifty 50 में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपे हो गए मार्च 2020 में इस इन्वेस्टमन की वेल्यू हो गई और करण Nifty 50 इन्वेस्टमन की वेल्यू है शेर में अप्रिसियेशन ज्यादा हुआ है इसलिए 1st point शेर ने जीत लिया है 2nd point शेर ने जीता 3rd point Nifty ने जीता आधी मेच में किसने ज्यादा रन बनाए ये important है लेकिन मेच कंप्लेट होने पर क्या scoreboard है ये सबसे ज्यादा important है Overall Nifty जीता चार्ट में देखते हैं एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये शेर और Nifty का इंडेक्स जैसे पिछले साथ सालों में चले है वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी value कहां पहुँचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% इंट्रेस से fix deposit की होती तो आज उसकी value हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने percentage का return दिया ये शेर ने कितने percentage का return दिया THANK YOU